आज एक ऐसे नाश्ते की रेसिपी लेकर आई हूँ जो बनाने में एकदम आसान, झटपट बनकर तैयार हो जाता है, देखने में एकदम यूनिक और अच्छा से दिखाई देता है और स्वादिष्ट तो इतना कि कोई तारीफ़ करे बिना रह नहीं पाएँगे। किसी भी स्पेशल डे, किट्टी पार्टी या मेहमान आ रहे हो, इस तरीके से आप बनाकर सर्व करें, सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो इसे बनाने के लिए देखिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी चना दाल ली है। अब इसके अंदर पानी डालकर इसको छोड़ देंगे चार से पाँच घंटे या फिर ओवरनाइट के लिए भी आप छोड़ सकते हैं। तो दाल अच्छे से फूल कर तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पर दाल से ना बनाकर आप चाहे तो खाली बेसन से बनाकर तैयार कर सकते हैं, इंस्टेंट ज़्यादा समय नहीं लगता। तो दाल को मैंने ओवरनाइट के लिए देखिए छोड़ दिया था, ये थोड़ी सॉफ्ट और अच्छे से फूल चुकी है। अब इसको धोकर अच्छे से मतलब दो तीन बार इसको ऐसे धो लेंगे पानी से, उसके बाद पानी निकाल लेंगे। अब इसको पीस लेंगे। तो यहाँ पर ये मैं दाल वाला तरीका बता रही हूँ, आप चाहे बेसन से बनाएँ या फिर सूजी से भी आप बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो ऐसे आप चावल के आटे से भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो इसके अंदर मैंने थोड़ा दही भी डाल दिया। अब इसको पीस लेंगे अच्छे से। तो पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसी के साथ में अच्छे से पिस जाएगा। तो और इसे पीसने के लिए मैं अगारो के न्यू Royal Mixer grinder का यूज़ कर रही हूँ, जो मैंने कुछ दिन पहले लिया है। तो बड़े वाले जार के अंदर एक बार में डालकर काफ़ी क्वांटिटी में ऐसे आप पीस कर तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए दाल को हमने अच्छे से पीस लिया। अगर इसके अंदर थोड़े से रेसे भी रहेंगे तो चलेंगे, लेकिन दाल अच्छे से पीस चुकी है। अब इसको निकाल लेते हैं बड़े से बर्तन के अंदर। और यहाँ पर देखिए थोड़ा सा इसको अच्छे से चाहे तो ऐसे मिक्स कर ले। वैसे अभी मैं इसके अंदर पानी वगैरह कुछ नहीं डालूँगी। तो दूसरी तैयारी कर लेते हैं जिसमें बनाना है। तो यहाँ पर दो मेरे पास कटोरी है, मैंने वही ली है इस साइज़ की। आप चाहे तो थोड़ी सी बड़े साइज़ की कटोरी ले सकते हैं अगर है तो। अब इसके अंदर छोटे साइज़ की कोई भी कटोरी रख सकते हैं। तो मेरे पास एक कांच वाली कटोरी है और आप टेंशन बिल्कुल ना ले कि ऐसे टूट जाएगी, कांच की कटोरी बिल्कुल नहीं टूटेगी क्योंकि अंदर हम डाल रहे हैं ऐसे। अगर आप डायरेक्ट ऐसे स्टीम करेंगे तो टूटने का डर रहता है, ये बिल्कुल भी कुछ ख़राब नहीं होगी। अब फटाफट एक फिलिंग से तैयार कर लेते हैं, बारीक कटी हुई प्याज, उसके बाद टमाटर और यहाँ पर हरा धनिया। अब इसमें डाल देंगे थोड़ी सी बारीक कटी हुई शिमला मिर्च और दो हरी मिर्च को बारीक कट करके लिया है। तो इसके अंदर अपनी पसंद से वेजिटेबल डाल सकते हैं, थोड़ा नमक, इसके बाद डाल देंगे थोड़ा नींबू का रस। तो जो भी आपके पास है ऐसे गाजर वगैरह, पनीर वगैरह जो भी डालना चाहिए आप डाल सकते हैं और मिक्स कर लें फटाफट। थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर भी डाल देंगे। जितना आपको स्पाइसी तीखा चाहिए ऐसे आप एक फिलिंग से तैयार कर ले। इसका यूज़ दो तरीके से हम करने वाले हैं। तो यहाँ पर ऐसे हमने देखिए इसको मिक्स कर लिया और ये चटपटी सी अच्छी सी फिलिंग देखिए तैयार हो जाती है। अब इसके बाद दूसरी तरफ़ कोई भी कढ़ाई या पैन या फिर पतीले के अंदर ऐसे पानी डालकर रख देंगे। नीचे कोई स्टैंड है तो ठीक है, नीचे कटोरी भी आप रख सकते हैं थोड़े से हाइट करने के लिए। और यहाँ पर जो फिलिंग तैयार की थी उसको बैटर के अंदर थोड़ा डालेंगे, थोड़ा हल्दी पाउडर, उसके बाद थोड़ा नमक और एक चम्मच मैंने ऑयल लिया है। अब इन सबको हम अच्छे से पहले मिक्स कर देंगे। अगर ज़रूरत होगी तो यहाँ पर थोड़ा सा आप पानी डाल सकते हैं, लेकिन थोड़ा थिक बैटर ही हम तैयार करेंगे, ऐसा ही है, बिल्कुल सही है। अब इसके अंदर इनो डाल देंगे, आप चाहे थोड़ा सा या बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर इनो डाल रही हूँ, तो एक चम्मच के आसपास इनो है। थोड़ा सा पानी डालकर ऐसे मिक्स करेंगे।
और अच्छे से पहले मिक्स कर देंगे इनो डालने के बाद। ऐसा नहीं है कि तुरंत रखना है, पर थोड़ा सा आप मिक्स करें ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पर देखिए इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया और बैटर ऐसा रखा है। अब इसके अंदर जो कटोरी हमने रखी थी उसके अंदर थोड़े से मैं अनार डाल रही हूँ ऐसे। तो यहाँ पर आप चाहे तो थोड़ी सी ऐसे शिमला मिर्च, टमाटर के पीसीज, हरी मिर्च ये सब डाल सकते हैं। उसके बाद बैटर को डाल देंगे। थोड़ा सा बैटर पहले डालेंगे सभी के अंदर ऐसे, ताकि बैटर थोड़ा सा सेट हो जाए। एक साथ में नहीं डालना, पहले बैटर डालें। अब थोड़ा टैप करें, नीचे तक बैटर जाए अच्छे से। अब इसके बाद जो फिलिंग तैयार की थी उसको हल्का सा ऐसे डालेंगे और सभी के ऊपर डालने के बाद फिर से थोड़ा थोड़ा बैटर इसके ऊपर डाल देंगे। तो इस तरीके से आप फिलिंग करके बनाएंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा tasty भी बनता है, खाने में इतना अच्छा लगता है। अच्छे से थोड़ा सा सेट कर दे, ऊपर से सरफेस इसका थोड़ा प्लेन करें, ऐसे थोड़ा चम्मच से भी कर सकते हैं या फिर थोड़ा सा आप इसे हल्का सा टैप करके भी ऐसे सेट कर सकते हैं ताकि अच्छे से सेट हो। अब इसके बाद तुरंत रख देंगे। तो यहाँ पर नॉर्मल कोई भी प्लेट ले सकते हैं, मेरे पास ये ऐसे जाली वाली प्लेट थी तो मैंने ये रख दी। तो ऐसे रख देंगे चारों कटोरी को और गैस की फ्लेम को हाई मतलब मीडियम रखेंगे, ज़्यादा हाई नहीं रखेंगे, थोड़ा मीडियम रखेंगे। उसके बाद मैं दिखाती हूँ कितना समय लगेगा। वैसे आठ से दस मिनट में अच्छे से बन जाता है। तब तक हम एक चटपटी सी चटनी सी तैयार कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर हरा धनिया और पुदीना लिया है, इसके बाद हरी मिर्च, लहसुन ये सब लिया है और थोड़ी सी मैं यहाँ पर रोस्टेड चना दाल डाल रही हूँ। उसके बाद थोड़ा नमक और थोड़ा सा नींबू का रस भी डाल देंगे, अच्छा सा फ्लेवर आता है इसके अंदर। आप चाहे तो यहाँ पर दही भी डाल सकते हैं और इसके ऊपर थोड़ा सा पानी भी डाल देंगे ताकि अच्छे से चटनी पीसकर तैयार हो जाए। तो ये बहुत ही जल्दी और फटाफट ग्रीन चटनी स्पाइसी तीखी हमारी देखिए बनकर तैयार हो जाती है। तो इसके साथ में बहुत ज़्यादा अच्छी भी लगती है, पुदीना हरे धनिए के फ्लेवर वाली ये चटपटी चटनी तैयार है। अब इसके बाद देखिए जो हमने तैयार ढोकले को रखा था वो भी देखिए अच्छे से स्टीम हो गया। दस से बारह मिनट का समय हो गया लगभग, मैंने इसे दस मिनट से ज़्यादा ही हो गया। और अच्छे से आप चाहे तो चेक भी कर सकते हैं चम्मच या फिर ऐसे टूथपिक से, तो आपको पता चल जाएगा। और साइड से किनारे की तरफ हटाएंगे। और अभी ये गर्म ही है, थोड़ा ठंडा नहीं हुआ है, मैं उसी टाइम दिखा रही हूँ। और देखिए कितना अच्छे से मतलब बन चुका है। पहले हम ऐसे निकाल लेते हैं सभी को, और कटोरी की वजह से बहुत ही अच्छा डिजाइन बनता है। तो यहाँ पर जो बीच में कटोरी है ना उसको थोड़ा सा आप चाकू से हटाकर भी निकाल सकते हैं, अगर ऐसे नहीं निकल रही है तो किनारे से हल्का सा हटाएंगे, फिर आसानी से देखिए निकल जाती है। तो यहाँ पर जल्दबाजी नहीं, वरना ऊपर से ऐसे टूट भी जाएगा। तो देखिए ये निकल कर तैयार हो गया और कितना अच्छा लग रहा है। तो ऐसे ही सभी की पहले हम कटोरी को निकाल देते हैं।
तो यहाँ पर देखिए मैंने जो अनार के ऐसे भी मतलब डाले थे ना बीज, उससे ज़्यादा थोड़ा कलर ही चेंज हो गया, उसका मतलब जूस तो शायद निकल ही गया। आप टमाटर के मतलब पीसेस करके डालेंगे तो बहुत अच्छा सा कलर आता है देखने में, लुक रेड कलर का। अब इसके बाद जो चटनी हमने तैयार की थी ग्रीन, उसको हल्का हल्का सा स्प्रेड करेंगे अंदर की तरफ़। आप चाहे तो देखिए यहाँ पर टोमेटो केचप या ऐसे नीचे वो चटनी भी मतलब डाल सकते हैं, सॉस वगैरह भी, इससे स्वादिष्ट भी लगता है। इसके बाद जो फिलिंग हमने बनाई थी उसको अंदर डालेंगे। जितना इसके अंदर फिलिंग करना चाहे ऐसे कर सकते हैं अपनी पसंद से वेजिटेबल। यहाँ पर थोड़े से मैंने चने लिए हैं ऐसे स्प्राउटेड मतलब फ्राई किए हुए, उसके ऊपर से आप अपनी पसंद से कुछ भी डालें। ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट देखिए चाट तैयार है। थोड़ा सा टोमेटो केचप या इमली की चटनी ऊपर से डाल देंगे तो और भी ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगा। आप चाहे तो इसमें खट्टा मीठा दही भी डाल सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है ये ढोकला नुमा कटोरी चाट। अगर आपने इससे पहले इस तरीके से नहीं ट्राई किया तो एक बार ज़रूर बनाकर देखना। तो सिंपल तरीके से ढोकले आपने खूब बनाएंगे। इस तरीके से आप बनाकर सर्व करेंगे तो सभी को देखने में भी और खाने में भी कुछ अलग सा दिखाई देगा और पसंद तो आने वाला ही है। स्वादिष्ट एकदम बहुत ही ज़्यादा चटपटी स्पाइसी ढोकले वाली कटोरी देखिए हमारी तैयार है, जो देखने में भी अच्छी लग रही है और खाने में कितनी ज़्यादा स्वादिष्ट होगी और बनाने में बिल्कुल आसान, बिना किसी ऑयल के हेल्दी नाश्ता देखिए बनकर तैयार हो जाता है। एकदम सॉफ्ट और स्पंजी जालीदार बनकर तैयार होता है। इस तरीके से आप ट्राई करेंगे तो आपको ये बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। आसानी से अच्छा हेल्दी नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है। सिंपल तरीके से ना बनाकर कुछ अलग तरीके से ट्राई करना और सभी को पसंद आने वाला है। अगर आपको ये ढोकला कटोरी चाट की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और कमेंट करके फीडबैक जरूर दें कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी, इससे मुझे पता चलता है। और चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें ताकि मेरी सभी वीडियो आपको मिलती रहे। आप ट्राई करना, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। चलिए जल्द मिलते हैं और नई वीडियो के साथ। Thank you for watching.